Hello everyone, this is me Nidhi Gupta, your English coach. कैसे हैं सब लोग? class 10 के स्टूडेंट्स के लिए एग्जाम से पहले मैंने ये सीरीज स्टार्ट की है जिसमें हम लोग करने वाले हैं हर चैप्टर के एनसीईआरटी क्वेश्चंस को डिस्कस। ऑलराइट, तो सारे चैप्टर्स वन बाय वन हमको करने हैं इस सीरीज के अंदर। 29 चैप्टर्स के 29 सेपरेट वीडियोस आपको मिलने वाले हैं जिसमें एनसीईआरटी के सारे क्वेश्चंस वन बाय वन हम लोग डिस्कस करेंगे। अच्छे अच्छे आंसर्स रहेंगे जो आप लोग देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, याद कर सकते हैं और अपने एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। ऑलराइट, तो फ़ायदा क्या होने वाला है इन वीडियोस से? नंबर वन, अगर आपने रिवीजन करने का सोचा है हर चैप्टर को एक बार, तो इन क्वेश्चंस के थ्रू आपको रिवीजन हो जाएगा। Because आपने देखा होगा एनसीईआरटी के जो क्वेश्चंस होते हैं वो you know एक सीक्वेंस में होते हैं, आपसे पूछा जाता है एग्जैक्टली, क्योंकि इंटेक्स्ट क्वेश्चंस भी हैं। ओके, इंटेक्स्ट मतलब कि जो ब्रैकेट में बॉक्स में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ना, वो भी मैंने लिए हैं, और जो प्रॉपर लास्ट में होते हैं वो भी मैंने लिए हैं। तो आपका रिवीजन भी हो जाएगा, साथ के साथ आपको हर क्वेश्चन का आंसर लिखने का तरीका भी आ जाएगा। जिन बच्चों को ऐसा लगता है कि उन्हें आंसर राइटिंग बिल्कुल नहीं आती है, उनके पास में कोई आंसर नहीं लिखा हुआ है, जो लोग स्कूल you know नहीं जाते हैं प्रॉपर, उनके लिए यहाँ प्रॉपर आंसर राइटिंग मैंने लिख कर दी है। तो ये हर तरीके से हर स्टूडेंट के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल क्लास होने वाली है। तो चलो करते हैं इस सीरीज को स्टार्ट। और आज का चैप्टर हम लोग करेंगे a letter to god का। लेंचो जो कि एक फार्मर है, जो एक हिली एरिया में रहता है, लोनली वैली में रहता है, उसका एक फार्म है, बेसिकली खेती करता है, वो किसान है, मक्के की खेती करता है, राइट। और जो उसकी क्रॉप्स है वो डिस्ट्रॉय हो जाती हैं because एक हेल स्टॉर्म आ जाता है। इसकी वजह से वो लेटर लिखता है गॉड को और गॉड से बोलता है मुझे हंड्रेड पेसोज की ज़रूरत है। पेसोज गॉड तो नहीं देता बट कोई और देता है। कौन देता है? पोस्टमैन बोलता है पोस्ट मास्टर को, क्योंकि देखो लेटर आया है। पोस्ट मास्टर सेज ठीक है हम लोग इसकी हेल्प करते थे कर देते हैं, because ये अनक्वेश्चनेबल फेथ जो बंदे का है, मैं बड़ा इंप्रेस हो गया हूँ इससे। एम्प्लॉय से इकट्ठा करके अपनी सैलरी का पार्ट इकट्ठा करके वो सेवेंटी पैसोस देता है लेंचो को। लेटर लिखता है और बोलता है send from God, only God नाम लिखता है। लेंचो लेटर को खोलता है, बोलता है ये क्या है, मुझे सिर्फ सेवेंटी पैसोस मिले हैं, I needed hundred pesos, किसने लिए ये पैसोस? बोलता है these post office employees are a bunch of crooks. वहीं पर आपका जो स्टोरी है वो फिनिश हो जाता है। आपको यहाँ समझाया जाता है कि भाई जो लेंचो था वो बहुत ही अनग्रेटफुल था और उसको इस you know help के लिए thank you बोलना चाहिए उन लोगों को जिसने उसकी मदद की। Rather he is telling them, he is saying them, he is calling them bunch of crooks, right. यहाँ पे आपका चैप्टर फिनिश हो जाता है। काफ़ी सारे मैसेजेस हैं स्टोरी की तरफ से जो आपको सीखने हैं। आज हम लोग इसके क्वेश्चन आंसर्स एनसीईआरटी के शुरू करने वाले हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन जो आपकी बुक में लिखा हुआ होगा आपको मिलेगा। मैं फिर बता रही हूँ, हम लोग इंटेक्स्ट क्वेश्चंस भी कर रहे हैं, ठीक है। तो आपके बुक के जो क्वेश्चंस हैं वो हम लोग एक एक करके डिस्कस कर लेंगे। What did Lencho hope for? Story में मैंने आपको क्या बताया कि जब हम लोग जब ये चैप्टर शुरू होता है, स्टार्टिंग में ही लेंचो एक होप कर रहा होता है, बोलता है मेरी जो क्रॉप है ना वो सूख रही है, हार्वेस्टिंग का टाइम आ रहा है, अब इसको पानी चाहिए, I just need कि कहीं से बारिश हो जाए, I need a heavy downpour. Downpour का मतलब होता है जोर से बारिश होना, हैवी रेनफॉल होना, राइट right? जिससे क्या होगा, खेत में जितनी पानी की ज़रूरत है वो पूरी हो जाएगी। सो I need this. बोलते ठीक है इतना नहीं हो पा रहा, that's okay, at least एक शावर हो जाए, हल्की फुल्की बारिश हो जाए, सो that जो खेती है, जो मतलब हमारी जो क्रॉप है वो डिस्ट्रॉय ना हो जाए, बिल्कुल ख़राब ना हो जाए, सूख ना जाए। बारिश तो होती है लेकिन बारिश ओले के रूप में कन्वर्ट हो जाती है, हेल स्टोन्स आने लगते हैं वहाँ पर। जो आपने देखा होगा, you know बारिश आपके खेत के लिए और फसल के लिए अच्छी होती है, लेकिन ओले जो है ना वो सब खराब कर देते हैं। बहुत ज़्यादा ठंडी में ओले पड़ते हैं तो जो फसल है वो सड़ जाती है, नष्ट हो जाती है, डिस्ट्रॉय हो जाती है। तो इसके साथ भी वैसे ही हुआ। एनीवे, क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है what did Lencho hope for, हम उसी का आंसर देंगे। लेंचो क्या होप कर रहा है मैंने आपको बता दिया। अब आंसर लिखने के लिए हम आंसर दिखा रहे हैं अभी आपको। आंसर लिखने के लिए आपको जो प्रॉपर कॉन्टेक्स्ट चाहिए और क्या-क्या उसमें आप ऐड कर सकते हो फाइव टू सिक्स लाइन का, वो हम लोग अभी कवर करने वाले हैं। लेंचो का जो प्रोफेशन है उसके बारे में डिस्कस कर लीजिए और वो चाहता क्या था और क्यों चाहता था, फिर उसके बारे में डिस्कस कर लीजिए। तो कॉन्टेक्स्ट बनाने के लिए आप सिंपली क्या बोल सकते हैं, आप बोलेंगे Lencho was a farmer and an ox of a man. Lencho के बारे में दो कीवर्ड्स हमें पता है कि एक तो वो फार्मर था, दूसरा वो ऑक्स ऑफ अ मैन था। ठीक है, ये कीवर्ड से मैं अंडरलाइन कर रही हूँ, आप भी याद रखना, अपने आंसर्स में ज़रूर लिख के आना। He had corn fields, उसके पास में जो फील्ड्स थे वो किसके थे, मक्के के थे, खेती करता था मक्के की, which was the only source of his bread and butter. Bread and butter का क्या मतलब हो गया भाई, उसके खाने पीने के लिए जो प्रोफेशन हर फैमिली में कहीं ना कहीं से इनकम होती है, इसकी इनकम का सोर्स थी इसकी फील्ड, किसकी, मक्के की। तो मक्के की खेती से प्रॉपर मक्का निकलना बहुत ज़रूरी है, जिसको सेल आउट करके वो मार्केट में जाएगा, सेल करेगा, पैसा आएगा तो अपना आगे का you know family को हेल्प करेगा, खिलाना पिलाना जो भी काम है। तो इसका जो है वो ब्रेड एंड बटर क्या था, इसके कॉर्न फील्ड से। This year he was expecting for a good harvesting. उसने बोला मैंने बहुत मेहनत की है, अच्छी हार्वेस्टिंग होगी, मतलब जब हमें कटाई करेंगे फसल की, बहुत अच्छे मक्के की खेती होगी। I know, but एक बारिश चाहिए। तो जहाँ तक देखो हमने सिर्फ इतना बताया कि एग्जैक्टली चाहिए क्या उसको, तो इंट्रोडक्शन बोल लीजिए चाहे कॉन्टेक्स्ट बोल लीजिए। So he was hoping for a good rains, उसको अच्छी बारिश चाहिए थी। As the only thing his cornfield needed was a shower. सिर्फ और सिर्फ उसको क्या चाहिए था, शावर चाहिए था। आप यहाँ डाउन पोर वर्ड लिख सकते हैं, ठीक है, या आप गुड रेन्स, हैवी रेन्स कुछ भी लिख सकते हैं, जो भी आपको आंसर बेनिफिशियल लगे, आपको लगे आप लिखने आ, में पॉसिबल हो रहा है, ईजी लग रहा है, उस तरीके से आप इस आंसर को लिखेंगे। क्लियर हो गया? आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन करें। एनसीईआरटी की बुक में आपके जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है why did Lencho say that rain drops were like new coins. देखो अभी जो मैंने आपको स्टोरी बताई वो मैंने शॉर्ट में बताई, बट उसमें बीच बीच में ये सारी चीज़ें हुई हैं। सबसे पहले उसने होप किया किसके लिए, बारिश के लिए। बारिश आ गई, बारिश आ गई। Now why did Lencho say the rain drop, जो रेन ड्रॉप्स पड़ रही थी, जो बारिश आ रही थी, उसने बोला these are new coins.
फिर वो बोलता है big coins are ten cents and sorry big drops are ten cents and small drops are five cents. Cents is basically जैसे पैसा हो गया तो वो हमारे यहाँ रुपया और पैसा, तो इनके यहाँ पे cents, okay, Mexican currency basically. तो यहाँ पर लेंचो कंपैरिजन करता है रेन ड्रॉप्स का कॉइन्स से। तो दो आप इसके रीज़न बता सकते हैं। नंबर वन, एक तो वो दिखने में गोल गोल है, ठीक है, तो ऐसा हम कहते हैं पैसे पड़े, हमारे यहाँ पे भी यही होता था जब हम छोटे थे ना बहुत ज़्यादा, तो नानी के घर जाते थे तो नानू जो थे वो बहुत मस्ती करते थे, बारिश होती थी कितने सारे पैसे पड़े हैं, जो पहली पहली बूंदें गिरती हैं, फिर तो वो बहुत ज़्यादा गिरती है तो पानी पानी हो जाता है, स्टार्टिंग की बूंदें, तो वही उन्हीं स्टार्टिंग की बूंदों की बात यहाँ हो रही है। सेकेंडली, जो रेन ड्रॉप्स आ रही हैं, मतलब कि बारिश आ रही है, this was very much needed, इसी की तो ज़रूरत थी, क्योंकि जब बारिश आएगी तो फसल अच्छा पानी लेगी, अच्छा पानी लेगी तो हार्वेस्टिंग अच्छी होगी और अच्छे से you know good harvesting होगी, हार्वेस्टिंग अच्छी होगी तो उसका पैसा अच्छा मिलेगा, तो अल्टीमेटली उसको पैसा मिलेगा। क्या मिलेगा? पैसा, मतलब न्यू कॉइन्स मिलेंगे। So rain drops were the reason to get the new coins for Lencho. अगर ड्रॉप्स नहीं आएंगी, रेन ड्रॉप्स नहीं आएंगी तो जो हार्वेस्टिंग है वो अच्छी नहीं होगी, मार्केट जाएंगे पैसा नहीं मिलेगा उस हार्वेस्टिंग की जो, जो आपकी फसल है उसका, तो न्यू कॉइन्स नहीं आएंगे। तो न्यू कॉइन्स इसीलिए बोलता है क्योंकि वो पैसा उसी हार्वेस्टिंग से मिलने वाला है। अच्छा, अभी जब हेल स्टोन्स आने लगा, मतलब हेल स्टोन आ गया, हेल स्टोम आ गया, तो वही हुआ, फसल फसल जो है वो सारी डिस्ट्रॉय हो गई, तो लेंचो को कुछ भी नहीं मिला, कोई पैसा नहीं मिला। अब तो उसको मांगना पड़ रहा है गॉड से, और जैसे भी उसने you know चाहा कि उसको पैसा मिल जाए। सो this new coins का जो कॉन्सेप्ट है वो सिर्फ इसीलिए आया है because Lencho जो है he is demanding कि कोई अच्छी सी बारिश थोड़ी सी हो जाए, रेन ड्रॉप्स आ जाएं, सो that मैं अपनी हार्वेस्टिंग को अच्छे से कर पाऊँ, इसीलिए न्यू कॉइन से उसने इसको कंपेयर किया। आंसर कैसे लिखेंगे? Lencho was sure to get a good fortune once his crops get good amount of rain. बात सही है। देखो कॉन्टेक्स्ट लिखने का तरीका होता है बच्चों, आप नोटिस करोगे मेरा हर आंसर वन टू थ्री फोर और फाइव लाइंस में है। ये लंबी है लाइनें, यहाँ आप इसको अपनी आंसर शीट पे लिखोगे तो I am sure ये पाँच लाइनों तक जाएगा। वन टू थ्री फोर फाइव, इतनी आंसर आपने लिखनी है अगर आपका क्वेश्चन दो से तीन नंबर का होता है तो ध्यान रखिएगा। इससे कम अगर आप लिखते हैं तो चांसेस are कि आपको पूरे नंबर नहीं मिलेंगे। If I am not wrong three marks का आपका शॉर्ट होगा, है ना, तो तीन नंबर में लिखना लिखना पड़ेगा ना भाई अच्छे से, तो एटलीस्ट फाइव लाइन, फोर से फाइव लाइन का आंसर आप ज़रूर लिखना, ठीक है। ऐसा लिखने के लिए ज़रूरी है कि आप एक प्रॉपर कॉन्टेक्स्ट बनाएं और उसके बाद अपना आंसर दें, क्योंकि अगर आप डायरेक्टली बोलेंगे ना Lencho said rain drops as new coins because, He knew that once his corns will be sold out, sold, जब उसके कॉर्न सोल्ड होंगे, uh, he will get a good amount and, uh, that is why he called this this this. अब ऐसा मैंने सीधा बोल दिया तो दो से ढाई लाइन में मेरा आंसर खत्म हो जाएगा, तो मुझे पहले कॉन्टेक्स्ट बनाना पड़ेगा। तो मैं बोलूँगी Lencho was sure to get a good fortune once his crops get good amount of rain. अच्छी बारिश होगी, अच्छा पैसा मिलेगा क्योंकि क्रॉप अच्छी हो जाएगी। फॉर्च्यून मतलब पैसा। He eagerly waited for heavy rain और एटलीस्ट अ शावर। उसने वेट किया बढ़िया सी बारिश हो जाए या थोड़ा सा शावर आ जाए। And when he notice rain drops coming from sky, और जब उसने नोटिस किया कि बारिश आ रही है वो बड़ा खुश हो गया। He felt overjoyed, overjoyed बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। एंड हैप्पीली एक्सक्लेम्ड, और फिर वो हैप्पीली एक्सक्लेम करता है। एक्सक्लेम का क्या मतलब हो गया, जब हम बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं अपने मुंह से कुछ भी ऐसा you know एकदम सडन फीलिंग निकालते हैं, उसको हम लोग एक्साइटमेंट बोलते हैं। तो हम लोग exclaimed that rain drops drops were looking like new coins. इसके आगे आप एक और लाइन लिख सकते हैं, ही ऑल्सो एडेड, ठीक है मैं लिख देती हूँ। इसके आगे आप और भी ऐड कर सकते हैं, आप बोलेंगे he also added, added said, देखो कुछ भी लिख दो, ये तो आपके लिखने का तरीका होता है। ही ऑल्सो सेड और he also added that big drops, B आप लोग स्मॉल लिखिएगा प्लीज, मेरा पेपर नहीं है इसीलिए मैं लिख सकती हूँ, आप नहीं लिखिएगा। बिग ड्रॉप्स वर, अगर ये पास्ट में है तो वर लिखेंगे, प्रेजेंट में होता तो आर लिखेंगे, ठीक है। Were ten cents and small drops were five cents, इतना भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये आपकी एक और लाइन बढ़ जाएगी। And it's not out of the question, like relevant है, है ना, इसी के आगे ही तो बढ़ा रहे हैं। उसने रेन ड्रॉप्स को जब पैसा बोला है तो किसको कितना बोला है बताने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो आपका आंसर ही अच्छा हो जाएगा। आप चाहेंगे तो इसको भी अपने आंसर में लिख सकते हैं। I hope it's clear everyone. Let's do the next question now. All right, how did the rain change, what happened to Lencho's fields? तो ऐसा बोला जा रहा है कि रेन में कुछ चेंज आया, क्या हुआ होगा सोचो। अभी आपको वही इंसिडेंट यहाँ लिखना है पूरा पूरा कि क्या हुआ होगा। सो एग्जैक्टली सीन क्या था? सीन ये था कि लेंचो ने कोशिश की कि बारिश आ जाए, मतलब उसने विश किया, बारिश आ गई, वो खुश हुआ। अभी अभी जो लास्ट क्वेश्चन था वो रेन ड्रॉप्स को देख रहा है, फिर वो क्या होता है बाहर जाता है, फील करता है, वाओ बारिश आ रही है, अपनी बॉडी पे रेन ड्रॉप्स फील करता है, बड़ा खुश होता है, ओवरजॉयड होता है, हैप्पी होता है, कंटेंटेड होता है, मतलब खुश हो जाता है, सेटिस्फाइड हो जाता है। अचानक से जो मौसम है वो बदलता है। फिर अब जो चीज़ें होती हैं वो आपको यहाँ लिखनी पड़ेंगी। क्या क्या होता है, ज़ोर की हवा चलने लगती है, बारिश जो थी और तेज हो जाती है। उसको लगा था घंटे भर बारिश आएगी, बात खत्म हो जाएगी, बट नहीं, बारिश तो रुकी ही नहीं। अब इतनी बारिश भी नहीं चाहिए कि फ्लड आ जाए और सारी क्रॉप खराब ही हो जाए। अब वही हुआ। फिर क्या हुआ, बारिश से हवा चली और हवा से ओले पड़ने लगे, हेल स्टोन्स आने लगे। हेल स्टोन्स मतलब बर्फ पड़ने लगी। और एक दो घंटे तक, I think पूरी रात जब यहाँ लिखा जाता है कि बर्फ पड़ी, उसने बाद में जब देखा तो everything was covered, it was looking as white as salt. सब कुछ ऐसे लग रहा था as if salt has been you know spreaded everywhere. Salt spread करती है जग, सब जगह, नमक सफ़ेद, इस तरीके से पूरा वैली लग रहा था। पूरा वैली पर, पूरे गार्डन में, ट्रीज पर, कुछ भी हाउसेस पर, हर जगह बर्फ बर्फ ही बर्फ थी। इसने उसकी सारी फसल खराब कर दी। Now what happened to Lencho's field? Lencho की फील्ड को क्या हुआ? ना तो फील्ड में कोई फसल बची, ना कोई फ्लावर बचे। वो डॉटेड फ्लावर, मतलब हर आ, फसल के ऊपर फ्लावर्स थे, you know, जो जिस तरीके की खेती होगी बेसिकली वो था, पर सब उड़ गया। ओले की वजह से जो आ, फसल होती है ना, वो स्टैंड आउट नहीं कर पाती है, वो नष्ट हो जाती है, सब खराब हो जाता है। तो सारे फूल हट गए सारे आ, उसके ऊपर से, और सारी जो क्रॉप है वो सड़ गई। ये हुआ, डिस्ट्रॉय हो गई। लेंचो यहाँ तक बोलता है कि a group of locust would have left more, but this hailstone has left nothing. Hailstone, तूफान ने कुछ नहीं छोड़ा। अगर एक लोकस्ट का ग्रुप आया होता ना, टिड्डे आए होते, वो खाते पीते कुछ तो करते, बट छोड़ जाते, नुकसान करते थर्टी परसेंट, बट सेवेंटी परसेंट फिर भी बचती फसल। अब तो कुछ भी नहीं बचा। So this would be a proper answer. ठीक है, कैसे लिखेंगे? आपको फाइव सिक्स लाइंस में कंप्लीट करना रहेगा। I hope आप कर लेंगे फाइव लाइंस में। Initially the weather was calm and composed. Lencho went out and felt the rain drops on his body. बताया मैंने भी आपको, ठीक है। पहले तो वेदर बड़ा अच्छा था, धीमी धीमी बारिश हो रही थी, बड़ा मजा आ रहा था। लेंचो बाहर गया, बॉडी पे उसने फील किया, felt the pleasure of the rain drops, ठीक है। बट सडनली, ऐसे आप लिखेंगे कि सडनली क्या हुआ, the soft wind transformed in a strong wind. हल्की सी हवा चल रही थी, स्ट्रॉन्ग विंड में कन्वर्ट हो गई, जोर जोर से हवा चलने लगी। And huge hailstones began to fall along with the rain. Rain के साथ साथ ओले भी पड़ने लगे। एंड the ओले मतलब कि hailstones were very huge. This destroyed the entire crop. सारी फसल नष्ट हो गई। All the plants very soon were flowerless. सारे के सारे जो उसके प्लांट्स थे वो उनमें से फ्लावर्स चले गए जो होते हैं मक्के के खेती के ऊपर। And the corn was totally destroyed. ये जो है आंसर यहाँ से लेके यहाँ तक का सेकंड पार्ट का है और आगे वाला जो है वो फर्स्ट पार्ट का है, ठीक है। तो this is how we can sum up कि लेंचो की खेती के साथ में क्या हुआ, what exactly happened. और इसके अलावा आप ऐसे भी लिख सकते हैं अगर आपको और भी एक्सटेंड करना है answer that you know आफ्टर सम टाइम और आफ्टर एन आवर और after some after few hours, few hours लिख दीजिएगा, we could see the hailstones everywhere. It was all snow, snow everywhere and it was all white. It was looking as if someone has, you know, scattered or spreaded salt on valley, houses, trees and all the fields of Lencho. इस तरीके से एक्सटेंड करना चाहें आप आंसर को कर सकते हैं, otherwise this would be enough. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। फिर देखो मैंने आपसे कहा था ना आपका पूरा चैप्टर भी रिवाइज हो जाएगा, क्योंकि जो क्वेश्चंस आते हैं वो सीक्वेंस में होते हैं एनसीईआरटी के, आपको सारे आंसर याद भी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है what were Lencho's feeling when the hailstone stopped. अब देखो इसमें ना दो तरीके की फीलिंग है, आप चाहें तो एक लिखिएगा, आप चाहें तो दोनों भी लिख सकते हैं। मैंने क्या बोला, दो फीलिंग्स है। कैसे बोल रही हूँ मैं दो फीलिंग्स के बारे में? सो बेसिकली हुआ क्या था, लेंचो को जैसे ही ये रियलाइज़ हुआ कि जो जो क्रॉप है वो डिस्ट्रॉय हो गई है, सबसे पहले उसने बोल सबसे पहले वो पेसिमिस्टिक हो गया। वो बोलता है all my work, hard work for nothing, मैंने इतना हार्ड वर्क किया सब वेस्ट हो गया, because ultimately अब मेरे पास में कुछ नहीं बचा है, डिस्ट्रॉयड कॉर्न बची है जिसका कुछ पैसा नहीं मिलेगा। He became pessimistic. इसके लिए हम लोग क्या वर्ड यूज करेंगे बच्चों, we will say he became pessimistic. ठीक है, पेसिमिस्टिक वो हो जाता है। पर कुछ टाइम बाद लेंचो ऑप्टिमिस्टिक हो जाता है, फिर बोलता है no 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 wait, I have heard people say that no one dies of hunger, God is watching everyone and he will never let us die hungry. Hungry, हमको हंग्री नहीं करेगा, भूखा नहीं मारेगा। पहले बोलता है this year will go hungry, फिर बोलता है नहीं नहीं, his eyes are watching us and he will never let us be hungry, हमारा कुछ ना कुछ हो ही जाएगा, because he is there to help us. चलो गॉड को लेटर लिखते हैं। तो पहले वो पेसिमिस्टिक था, फिर वो कैसा हो जाता है, बाद में वो ऑप्टिमिस्टिक हो जाता है। अब देखो ऑप्टिमिस्टिक इस तरीके से, अगर आप इन वर्ड्स को पहली बार पढ़ रहे हैं बच्चों तो आप ऐसे याद कर लीजिए that optimistic is plus and pessimistic is minus. Minus मतलब अच्छा नहीं हुआ ना, और पॉजिटिव है तो मतलब पॉजिटिव एंड नेगेटिव, तो pessimistic is negative, optimistic is positive. आप इस तरीके से चाहे तो इसको याद कर सकते हैं, ठीक है। सो बेसिकली लेंचो को बिल्कुल भी पहले अच्छा नहीं लग रहा था, बाद में उसने कहा नहीं नहीं होप खत्म नहीं करनी चाहिए। सो his feelings पहले नेगेटिव फिर पॉजिटिव, इस तरीके से आप आंसर को फ्रेम करेंगे। आंसर कैसे लिखेंगे देखो, Lencho had never been this sad before. इस इतना सैड लेंचो कभी पहले नहीं हुआ जितना आज था। ये कॉन्टेक्स्ट लिख रही हूँ मैं, देखो स्टार्टिंग में आप देखोगे हमेशा कॉन्टेक्स्ट मिलेगा आपको दो लाइन का, फिर आपका आंसर शुरू होगा, तब जाके आप पांच नंबर का पांच लाइन का आंसर लिख पाओगे। अगर आप सीधे डायरेक्ट आंसर लिखने लगे तो फिर आपका तीन लाइन का आंसर होगा जो आपको डेढ़ नंबर दिलाएगा। हमको चाहिए तीन, तो दो तीन लाइनें ऐड करनी पड़ेंगी कॉन्टेक्स्ट की, लेकिन रेलेवेंट आंसर होना चाहिए। ऐसे नहीं होना चाहिए कि कुछ भी लिख दिया, टीचर बोलेगी अरे ये क्या बकवास लिख रहा है, दो लाइनें पड़ेगी आगे माइनस करके चली जाएगी। नहीं, What is needed is relevant context. तो लेंचो इतना बुरा फील कभी नहीं, अब उसने पूछा फीलिंग, हमने कह दिया सैड, तो मतलब कुछ तो बात है आंसर में। लेंचो को इतना सैड कभी नहीं लगा था। His entire hard work was in vain. In vain क्या होता है? बेकार गया, है ना, व्यर्थ गया। तो ये एक फ्रेज है, आप यूज करिएगा कि इतना हार्डवर्क उसने किया but all in vain. When the storms had passed, जब स्टॉर्म चला गया था, he stood in the middle of the field and told his son. वही वाली लाइन जो मैं लोकस्ट वाली आपको बता रही थी। जब वो वहां पे खड़ा हुआ अपने सन को बोलता है, a plague of locust could would have left more than this. इससे ज़्यादा तो टिड्डे छोड़ जाते हैं जब वो आक्रमण करने, अटैक करने आते हैं। He exclaimed sorrowfully that he that the hail has left nothing and this year we will go hungry, we will have no corn. इसके आगे आप प्लीज इसको कंटिन्यू करिए और ऑप्टिमिस्टिक लाइन भी लिखिए, क्योंकि पेसिमिस्टिक तो हो गया। बट सून, ठीक है, यहां से शुरू करेंगे। बट सून, यहां पे आंसर दे रही हूं मैं आपको आगे का। ही बिकम्स, वो कैसा हो जाता है? Optimistic. Soon he becomes optimistic and hopes, hope करता है to get some help from God. देखो एक चीज बताती हूँ आपको बच्चों, कभी भी जब हम लोग गॉड लिखते हैं ना और गॉड से रिलेटेड कुछ भी लिखते हैं, हमेशा जी कैपिटल होना चाहिए। Do you know that? I am sure किसी ने किसी ने क्लास में कभी ना कभी किसी टीचर ने बता ही दिया होगा, बट आप चैप्टर भी देखोगे ना, कभी भी जी ओ डी गॉड छोटा नहीं होता। गॉड का जी हमेशा कैपिटल, और गॉड से रिलेटेड his या कोई भी प्रोनाउन लगाना हो ना गॉड से रिलेटेड, गॉड को ही he will never let us die ऐसे करके ही लिखा हो, लेकिन गॉड के लिए वो ही का एच कैपिटल आएगा। वैसे आप कभी ऐसे प्रोनाउन को कैपिटल नहीं लिखते हो, लेकिन इस तरीके से कभी भी सिचुएशन होती है तो आपको उसका हर प्रोनाउन, उससे रिलेटेड हर पजेसिव केस का प्रोनाउन या जो भी कुछ होगा, सब कुछ आपको कैपिटल से शुरू करना होता है। तो ये जो गॉड होगा वो आपका कैपिटल होगा। क्लियर हो गया? एक बार आप लोग देख लेंगे, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। This is how you have to do it. ठीक है जी, चलो let's do the next question. Question number 5 on your screen. Everyone pay attention. Question, who or what did Lencho have faith in? Lencho का फेथ किसमें था? What did he do? तो वही वाली चीज़ हो गई कि पहले तो हमने वहाँ पे उसको आपको बस इतना बता दिया कि बाद में वो ऑप्टिमिस्टिक हो गया और उसने बोला गॉड से कुछ तो हेल्प मिल जाएगी। अब आपको बताना है कि लेंचो का फेथ किसमें था। अब हम बताएंगे Lencho had good faith in God. ठीक है, तो आप इसकी शुरुआत वहीं से करिएगा कि वंस एक बार जब उसकी क्रॉप डिस्ट्रॉय हो गई थी, first he became very pessimistic, but then he had firm faith in God and he thought, और उसने बोला भी that God's eyes are watching everyone and he will never let us die, किसी को भूखा नहीं मरने देगा वो।
है ना। So it's very important that we should not be upset और पेसिमिस्टिक। हमको सैड नहीं होना है, कुछ ना कुछ हो ही जाएगा। What did he do? वो क्या करता है, नेक्स्ट संडे वो मार्केट जाता है, टाउन जाता है, बेसिकली पोस्ट ऑफिस में। पोस्ट ऑफिस जाता है, वहाँ एक लेटर लेता है, लेटर पर एक पेन से लेटर लिखता है गॉड को, स्टैंप लगाता है और लेटर जो है पोस्ट ऑफिस में जाकर लेटर बॉक्स में डाल देता है। He asks in that letter help from God and says, God, I need 100 pesos. My family will go hungry if you won't help me. So I don't know, just send me money. This shows Lencho's firm faith in God. ये कीवर्ड्स आपकी अनशेकेबल, अनक्वेश्चनेबल, अनब्रेकेबल, जो भी आपके पास में कीवर्ड्स हैं वो आप यूज करिएगा, ठीक है। आंसर देखिए कैसे लिखेंगे। Lencho had unquestionable and faith in God. Lencho का जो फेथ है गॉड में बहुत ज़्यादा था। Despite the fact that his entire crop was destroyed, उसको पत, देखो ये कॉन्टेक्स्ट बन रहा है, अभी बाद में हम लोग आंसर लिखना शुरू करेंगे, ठीक है। Despite the fact that his entire crop was destroyed, उसको ये तो पता था कि जो उसकी क्रॉप है वो डिस्ट्रॉय हो गई है। He didn't become pessimistic, वो पेसिमिस्टिक नहीं बना, शुरू में था बट बाद में एकदम से चेंज हो गया। ही कॉन्फिडेंटली रिमार्क्ड, उसने बोला, देखो ऐसे वर्ड्स को यूज किया करो। ही रिमार्क्ड, ही, आप सिंपल बोल देते he said बोल देते ना, लेकिन आप he said की जगह कैसे लिखोगे, he confidently remarked that God is here to help him. God है, no one in this world dies of hunger. पूरी दुनिया में कोई ऐसा नहीं है जो भूख से मरेगा, because God is watching everyone. Hence they will definitely get help from God. तो हमको भी हेल्प मिली जाएगी गॉड से, हम भी तो भूखे नहीं मरेंगे। कैसे मिलेगी? फॉर this उसने क्या किया, he went to town and wrote a letter to God asking him 100 pesos. उसने कहा गॉड प्लीज मुझे 100 पेसोस दे दीजिए, otherwise his family will go hungry this year. So this is how he asked uh, help from God. तो किसमें फेथ था उसका? गॉड में था। एक बार क्वेश्चन देख लेंगे, मैं साइड हो जाती हूँ। Everyone watch it carefully and then we'll move on to the next question. I hope it's clear. Question बहुत ईजी है, लेकिन हाँ हम लोग पूरा चैप्टर जो है इन क्वेश्चंस के थ्रू रिवाइज करते जा रहे हैं। आगे बढ़ेंगे, ठीक है, very good. Alright, we'll do the next question now बच्चों। Question number 6, who read the letter? पूरा स्टोरी हो गया आपका एनसीईआरटी के इन क्वेश्चंस में। What did the reader do then? तो देखो सबसे पहले आप अगर इसमें सीधे पोस्ट मास्टर की बात करना चाहते हैं कर दीजिए, पोस्टमैन की बात ही मत करिए। फिर भी अगर आप बताना चाहते हैं that postman saw the letter and he went to postmaster with the letter. Now postmaster laughed, they both laughed, दोनों ही हंसे। तो आप पोस्टमैन को स्किप भी कर सकते हो, सीधे पोस्ट मास्टर बोलोगे तो भी चलेगा। किस, क्योंकि यहाँ ये नहीं लिख रहा पहले किसने पढ़ा बाद में किसने पढ़ा, लिख रहा है ऐसा कुछ, दिखाई दे रहा है ऐसा कुछ नहीं ना। यहाँ सिंपली लिख रहा है कि लेटर जो है उसके पास जब पहुंचा तो उस किसने पढ़ा, who read, बस इतना लिखना है। अब पहले पढ़ा बाद में पढ़ा की बात नहीं, और हमें पता है कि पोस्टमैन का तो बस इतना सा जिक्र है। मैं आपको इसीलिए एक्सप्लेन कर रही हूँ क्योंकि बहुत सारे बच्चों को ये डाउट रहता है कि मैम हम पोस्टमैन लिखें या पोस्ट मास्टर, क्योंकि पहले तो पोस्टमैन ने पढ़ा था। अरे भैया पूछा ही नहीं है पहला दूसरा।
यहाँ सिंपली पूछा है कि किसने पढ़ा, और हमें पता है जो मेजर इम्पैक्ट है या जो सिग्निफिकेंट बात करनी है किसी पर्सन की, वो पोस्टमैन नहीं है, वो पोस्ट मास्टर है, क्योंकि उसी ने ही स्टोरी को आगे बढ़ाया, राइट। तो हम सीधे सीधे पोस्ट मास्टर भी लिख सकते हैं। बाकी आपका मन है लिखने का, आप लिख दो, कोई बात नहीं, एक लाइन बढ़ेगी, अच्छा ही है। पहले पोस्टमैन ने पढ़ा, then he went to post master, लिख दो, ठीक है। अच्छा फिर क्या हुआ, who read the letter, post master. What did he what did the reader do, क्या किया रीडर ने? यार देखो पहली ना, पहले तो उसको ना बड़ा गुस्सा आया, मतलब <laughs> क्या बोल रहे हो, पहले तो ना उसको बड़ी हंसी आई, वो बहुत हंसा, बोलते क्या है ये, गॉड को कौन लेटर लिखता है भाई। फिर वो सीरियस हो जाता है, बोले no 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 wait, this is something to be appreciated, किसी का इतना फर्म फेथ है गॉड में, ये तो बहुत अच्छी बात है। Let's keep this faith in God, let's let's uh, you know let this person have the faith in God and we will help him so that his faith is not broken. इसका faith जो है ना वो ब्रेक नहीं होना चाहिए गॉड में, हम इसकी हेल्प करेंगे। कैसे करें? अभी उसने, उसको तो लगा चलो हम कर देंगे हेल्प, क्या पूछ रहा है हम बता देंगे। उसने खोला तो उसे पता चला only paper and ink is not enough, only goodwill is not enough to help him, you will have to spend money to help him, आपको हंड्रेड पेसोज इकट्ठे करने पड़ेंगे। He did it, उसने ये किया। He took some part from the employees, अपने उसके जो आसपास के लोग थे उनसे लिया, थोड़ा सा पैसा अपनी सैलरी से निकाला और कुल मिला के सेवेंटी पैसों इकट्ठे हुए। उसने लगा ठीक है सेवेंटी भी बहुत है यार, जिसको कुछ चाहिए उसको, मतलब कहते ना जो ज़रूरत है जिसको, उसके लिए कुछ भी, तिनके का सहारा, डूबते को तिनके का सहारा। तो उसने कहा इतना भी काफ़ी है, बट लेंचो तो लेंचो है <laughs> उसने कहा हंड्रेड मतलब हंड्रेड। तो वहाँ पे बात खराब हो गई। बट एनीवे स्टोरी में आपको आ, इस क्वेश्चन में आपको ये नहीं लिखना है, आपको बस उसने क्या किया वहाँ तक लिखना है। आंसर फ्रेमिंग करते हैं। There is no such address where one can write a letter to God. ऐसा होता नहीं है कि लेटर कभी गॉड पे पहुंच जाए, क्योंकि कोई एड्रेस ऐसा you know exist नहीं करता। Lencho's letter reached in hands of the post master. Finally Lencho का जो लेटर था वो पोस्ट मास्टर के पास पहुंचता है, who immediately appreciated Lencho's faith. आप लिख दीजिए first he laughed and then immediately, ऐसे आप लिख दीजिए कि पहले वो हंसा, then immediately appreciated Lencho's faith in God. उसने एकदम से अप्रिशिएट किया, अरे वाह it's so good, appreciate किया Lencho's faith in God and decided, उसने तभी के तभी डिसाइडेड किया टू हेल्प हिम, कि मैं उसकी हेल्प करूंगा, because such faith should be kept, ऐसा फेथ रखना चाहिए, शुड not be broken, तोड़ना नहीं चाहिए। बहुत बड़ी बात है कि किसी ने इस तरीके का फेथ रखा हुआ है। He requested few of his friends and employees to donate some money. उसने अपने फ्रेंड uh, से, एम्प्लॉय से, रिलेटिव से बोला कुछ डोनेट करो सब लोग, तो सबने दो दो चार चार पैसों किए होंगे I think, तो तब जाके सेवेंटी पैसों इकट्ठे हुए। एन एक्ट ऑफ चैरिटी समझ के प्लीज करिए। Finally he collected seventy pesos in total. इसमें एक लाइन और आप लिख सकते हैं, he gave some part of his salary also, अपनी सैलरी का भी उसने कुछ पार्ट दिया। And finally collected seventy pesos and kept in an envelope. अब देखो ये एक और इंपॉर्टेंट लाइन है, with the name of God. मतलब कि क्या, आप मुझे आंसर करिए, चलिए चैट सेक्शन में मुझे बताइए, क्या जब पोस्ट मास्टर लेंचो को पैसे भेज रहा था, did he want any you know kind of, uh, recognition in that? उसको रिकग्निशन चाहिए था कि मैंने पैसे दिए हैं भाई देख, नहीं, वो बोला कि मैं अपना नाम नहीं बोलूँगा, मैं बोलूँगा गॉड नहीं भेजे हैं, क्योंकि बंदे का फिर ट्रस्ट टूट जाएगा। So better let the person believe that God has sent him the money. तो उसने अपना नाम नहीं लिखा ना अपने हाथ से लेटर दिया। उसने बोला ऐसा है जब वो आएगा बोल देना हाँ गॉड की तरफ से लेटर आ गया है। दूसरे संडे आया, उसको मिल गया लेटर, वो खुश हो गया, बोला हाँ गॉड नहीं भेजा होगा। बाद में दुखी हो गया, वो बात अलग है देख के कि सेवेंटी, सेवेंटी पैसों से हंड्रेड नहीं है। But yes, um, he did not mention his name in that, he did not need any recognition. उसको बस गॉड के नाम से लेटर में, uh, साइन किया और, uh, वापस post of, uh, post letter box में रख दिया। ठीक है, तो this is how you would, uh, write this कि सबसे पहले पढ़ा किसने, सबसे पहले पढ़ा से मेरा मतलब है पहले क्वेश्चन में पूछा है कि पढ़ा किसने, पोस्ट मास्टर, पोस्टमैन को स्किप कर दिया। And what did the reader do, पैसे इकट्ठा करके उसको दे देता है, because he actually becomes happy, appreciate करता है कि जो भी कुछ उसने किया है बड़ी अच्छी बात है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Question number 7, was Lencho surprise to find a letter for him with money in it? क्या वो सरप्राइज, देखो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है बच्चों ये कि क्या लेंचो सरप्राइज हुआ था, वाज ही सरप्राइज्ड कि हाँ भाई बड़ी ये बात, ये यार ये लेटर कैसे आ गया, गॉड सच में थे क्या, मैंने तो मजाक मजाक में सेंड किया था, ये कैसे आ गया, ऐसा कुछ हुआ क्या? नहीं, he was so sure that if I am sending a letter to God I will definitely get the reply. He will reply because he exist and I know that he will never let me die, my family will never die of hunger, so we will get the money for sure. तो वो तो बहुत ही कॉन्फिडेंट था। तो क्या वो सरप्राइज हुआ? Was Lencho surprise to find the letter for him with the money in it? No. Answer सीधा सीधा है नो। He was confident, उसको तो पता था लेटर आएगा ही आएगा। अब वो बात अलग है कि आया तो पोस्ट मास्टर की तरफ से था। अगर इस, आ, पोस्ट ऑफिस का पोस्ट मास्टर इतना जेनरस नहीं होता, काइंड नहीं होता, तो स्टोरी नहीं बन पाती, क्योंकि कोई लेटर नहीं आता। लेंचो हर सैटरडे आता, पूछता लेटर आया नहीं आया चला जाता, लेटर आया नहीं आया चला जाता, यही होता। लेकिन because post master अच्छा आदमी था, हमने देखा कि उसको लेटर वापस आ गया। आंसर फ्रेमिंग करें। As soon as Lencho received the letter, जैसे ही लेंचो को लेटर मिला, he got utterly disappointed. इन्होंने पूछा सरप्राइज्ड हुआ, हमने बोला वो तो अटरली डिसअपॉइंट, अटरली मतलब कंप्लीटली। आपने सुना था अटरली बटरली डिलीशियस, अमूल मक्खन के लिए ऐड आता था। अगर आपने नहीं खाया है अमूल का बटर तो देखना, आ, वो एक छोटी सी लड़की बनी होती है ऐसे करके, है ना, बहुत बहुत पुराना ऐड है, जब मैं बच्ची थी तब का ऐड है वो। लेकिन अमूल का बटर अभी भी उसका जो पैक है वो वही है। तो उसके ऊपर अटरली बटरली डिलीशियस लिखा, अटरली मतलब कंप्लीटली बटर से बना, राइट। तो इसीलिए ये अटरली आपको ऐसे याद हो जाएगा ये word. Okay, so because the amount in it was, sorry, Lencho received the letter, he got utterly disappointed because the amount in the letter जो था was less than what Lencho asked for. उसने मांगे थे हंड्रेड पेसोस, उसने मांगे थे हंड्रेड पेसोस, उसको मिले सेवेंटी। ओके, मतलब थर्टी मिसिंग है उसके हिसाब से। उसे क्या पता कि पोस्ट मास्टर ने इकट्ठे किए हैं पैसे, उसके हिसाब से तो सेवेंटी क्यों हंड्रेड आने थे, गॉड ने पक्का हंड्रेड। अच्छा वो ये भी बोलता है God can't make mistake, God ने कोई मिस्टेक नहीं की है, उन्होंने तो हंड्रेड ही भेजे थे, मैंने हंड्रेड बोला उन्होंने भेजे हैं, कॉन्फिडेंटली बोलता है। बीच में लोचा हो गया है कुछ, ये जो बंच ऑफ क्रूक्स है इन्होंने कुछ किया है, ठीक है। तो ये लाइन भी आपको इसमें ऐड करनी है। He did not show any sign of astonishment. Surprise का ही दूसरा वर्ड मैंने ले लिया है एस्टोनिशमेंट। तो सबसे पहले तो वो बोलता है कि डिसअपॉइंटेड हूँ because पूरा पैसा आया नहीं है, और वो एस्टोनिशमेंट नहीं शो करता। When he saw the letter for him with the money in it, he knew that God couldn't make such mistake. उसको पता है गॉड ऐसी मिस्टेक नहीं करेंगे कि सौ का सत्तर कर दे, नहीं, पूरे दिए होंगे, बट इन लोगों ने कुछ धांधलेबाजी की है। He immediately blamed the postmaster and his employees for stealing the rest of the money. बोलता है इन लोगों ने चोरी की है। And calls him and calls them, लिख दीजिए इसके आगे अगर आप लिखना चाहते हैं, बंच ऑफ क्रूक्स। बोलता है ये सब के सब कौन है, बंच ऑफ क्रूक्स है। क्लियर हो गया? This is how you would write it. Next question करेंगे, एक बार क्वेश्चन पढ़ लीजिए फिर इसका आंसर करते हैं सब लोग साथ में, ठीक है जी। क्वेश्चन क्या है, why does the post master send money to Lencho? आप पोस्ट मास्टर को क्या पड़ी थी पैसे भेजने की? ऐसे ही हर किसी को भेजता रहेगा तो कंगाल हो जाएगा भाई, ठीक है। Why does he sign the letter as God? ये भी बड़ा अच्छा क्वेश्चन है कि वो गॉड का नाम लेके साइन क्यों कर रहा है, खुद का क्यों नहीं किया? ऐसे भी तो बोल सकता था कि देख भाई तुझे पैसे चाहिए ना, मैं दे रहा हूँ, मैंने तेरा लेटर पढ़ा, गॉड तक नहीं जाता भाई, देख मैं दे देता हूँ, तुझे पैसे चाहिए तेरा काम हो जाएगा। But no, he didn't sign his name, he signed it as God. Why? वही वाली चीज़ें जो अभी अभी हमने डिस्कस करी। First of all, he did not want the faith of a person to be broken. He appreciated it and he wanted the faith to remain same, and that's the reason he wrote it as God. God के नाम से उसने इसको साइन करके दिया। Also what you can write is what does postmaster, why does postmaster send, send money to Lencho and why does he sign as a God? तो लेंचो को पैसा क्यों भेजता है? फेथ उसका बना रहे इसलिए, और गॉड के नाम पे क्यों कह, कहता है? Because वो ब्रेक नहीं करना चाहता उसका फेथ। तो दोनों ही मतलब एक तरीके से देखा जाएगा तो आंसर सेम है, बट आप उसको एग्जैजरेट करके लिख सकते हैं because question में पूछा है दो parts. So the post master did not want to shake Lencho's faith, उसका फेथ खत्म नहीं हो इसलिए ही sent him the money. नहीं आता तो लेंचो को पता है क्या लगता, सब बकवास है। जैसे देखो हमारे साथ में क्या होता है बच्चों, आप लोगों ने नोटिस किया होगा, आ, हमारे साथ कुछ भी खराब हो जाता है ना तो हम क्या बोलते हैं, कोई भगवान नहीं होता, कोई अच्छा काम नहीं होता, इस दुनिया में सब खराब ही है, मेरे साथ हम हर चीज़ खराब होती है, सब बकवास है, पूरी लाइफ ही बेकार है, इससे तो अच्छा मैं मर जाऊँ। हम एकदम से इतने ज़्यादा पेसिमिस्टिक हो जाते हैं कि हम सब चीज़ों के ऊपर से भरोसा हमारा उठ जाता है। होता है कि नहीं हमारे साथ ऐसा? ऐसा क्यों हुआ? Because हमारे साथ कुछ खराब हो गया, हमने जो चाहा वो हमें मिला नहीं। मैंने आ, किसी का सुना कि हर मंडे को आ, सुबह उठो, हर संडे को सूरज को जल चढ़ाओ, आपके हर मनोकामना पूरी होगी। मान लो चलो आपसे किसी ने ना कहा ऐसा, मंडे को शिव जी को के ऊपर शिवलिंग पे जल चढ़ाना, ट्यूसडे को हनुमान जी की पूजा करना, जो भी जिस भी डे से रिलेटेड गॉड है वैसा मैंने किया, मेरा काम नहीं बना, ठीक। अब मैं गॉड पर विश्वास करूंगी या नहीं करूंगी? कुछ टाइम तक करती रहूंगी, कुछ टाइम तक करती रहूंगी, फिर भी अगर मुझे लगा कि भाई मेरी तो बातें बनी नहीं रही है, मेरा गॉड से विश्वास उठ जाएगा, मुझे लगेगा गॉड होता ही नहीं है। सेम सिनारियो लेंचो के साथ ना हो, इसीलिए अब लेंचो को पैसे नहीं मिलते, बोलता क्या थी वो, no one dies of hunger, God will never let us die, everyone he is watching everyone, ये सब बकवास बातें हैं, कुछ नहीं हुआ, तो लेंचो का फेथ खत्म हो जाता। लेकिन उसी फेथ को कंटिन्यू रखने के लिए यहाँ पोस्ट मास्टर ने ऐसा किया। So the postmaster did not want to shake Lencho's faith in God. He was already impressed with the man who had sent a letter to God in order to receive some help from him. पूरी लाइन पढ़ेंगे। वो ऑलरेडी इम्प्रेस था एक ऐसे आदमी से जिसने गॉड को लेटर लिखा because he wanted some help from him. The postmaster had decided to send money to Lencho without mentioning his name in the letter. Now this is the answer. This made Lencho believe that the money has been sent by the God only, none but God. God ने ही पैसा भेजा है। इस चीज़ का विश्वास लेंचो को तभी होगा जब वहाँ गॉड लिखा होगा। हो सकता है लेंचो पैसे लेने से मना कर देता, बोलता भाई तू अपने पास रख, क्योंकि ये वैसे भी एड़ा था, मतलब hard man, ox of a man, दिमाग कम, बस हर you know hard work करने वाला। और जो बंदा गॉड को लेटर लिख सकता है वो ये भी बोल सकता है मेरे को तेरे पैसे नहीं चाहिए, गॉड भेज रहा होगा, रुक जा अभी। तो ये भी सिनारियो बन सकता था, है ना, स्टोरी बन सकती थी, but he wanted money from God only, ताकि फेथ बना रहे। So this is how you would frame it. Clear हो गया? नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। All right, let's move on to the next question. Question number 9. Did Lencho try to find out who had sent the money to him, why and why not? तो देखो अब क्वेश्चन भले ही अभी आप नोटिस करोगे कि आने वाले जो दो तीन क्वेश्चंस थे ना, जो मतलब अभी निकल के गए हैं, अब ये है और एक और जो होगा, they have the similar answer. Question को पूछने का तरीका अलग है, अदरवाइज आप आंसर में वही स्टोरी लिखोगे जो आपको पता है। अगर ये क्वेश्चन होता है did Lencho have faith in God, yes, why, why not, जो भी आपको है वो लिख देते। यहाँ लिखा हुआ है Lencho, did Lencho try to find out who had sent him money, no, because उसको फेथ इतना गॉड पे, गॉड नहीं भेजा है। लेंचो ने बिल्कुल भी एक सेकंड के लिए भी ये नहीं सोचा कि लेन, जो लेटर गॉड को जाना था उसका एड्रेस क्या था, मैंने तो कोई एड्रेस नहीं लिखा, कैसे पहुंचा होगा। कोई भी प्रैक्टिकल इंसान होगा उसके लिए ये बोलना बहुत मुश्किल है कि लेटर गॉड तक गया है और गॉड से पैसे आए हैं, तो ये प्रैक्टिकल नहीं था, इम्प्रैक्टिकल था, right. Now once he receive the money he did not get surprised, वो सरप्राइज नहीं हुआ, बोला हाँ ठीक है पैसे मांगे थे आ गए, what's a big deal in that. Now did he try to find out? तो फाइंड आउट करने का तो सवाल ही नहीं उठता, जब बंदा इतना सोच रहा है कि पैसे आएंगे ही आएंगे ही आएंगे तो फाइंड आउट क्या करना। जब उसको लेटर आ गया तब वो सरप्राइज नहीं हुआ तो फाइंड आउट क्या करना। तो सेम क्वेश्चन है, तो यस वो सरप्राइज नहीं था ना, उसने फाइंड आउट किया, क्यों? फर्म फेथ था गॉड में, इसीलिए, ठीक। This is another point which proves that Lencho had unquestionable faith in God. देखो इस लाइन को please everyone as a context याद कर लीजिए, ये आपके काम का लाइन है, आपका फायदा होगा इस लाइन से, अच्छी लाइन है। So this is another point which proves that Lencho had unquestionable faith in God. Lencho का जो फेथ था गॉड में वो अनक्वेश्चनेबल था। Lencho was a man who never suspected the presence of God. Lencho ने कभी भी ऐसा बोला ही नहीं कि गॉड एग्जिस्ट नहीं करते, never suspected the presence of God. He was always sure, वो हमेशा इतना श्योर था that God would definitely help him in his hard time. उसको पता था हमेशा। देखो अब ये लाइनें आपको चैप्टर में नहीं मिलेंगी, लेकिन आपको ये बनानी है खुद से, because हमको चैप्टर में आ, इतना बताया गया है कि वो ऑप्टिमिस्टिक हो गया था, उसने कहा था गॉड हेल्प करेगा, तो ये लाइनें हम खुद बनाएंगे कि उसको हमेशा जब जब गॉड ने उसको ज़रूरत थी उसने हेल्प, उसको पता था कि गॉड उसको हमेशा हेल्प करेगा हार्ड टाइम्स में। After receiving the receiving the money Lencho was not at all surprise, बिल्कुल सरप्राइज नहीं हुआ। Neither did he try to find out who had sent him the money. तो देखो क्वेश्चन जिस तरीके से हमें वहीं से ही उसकी फ्रेमिंग करनी पड़ेगी। हाउएवर ही बिकेम एंग्री, हाँ सरप्राइज नहीं हुआ, फाइंड आउट नहीं किया, बट गुस्सा हो गया। क्यों हो गया? He became angry and asked God to send him full money as he needed that very much amount. उसको चाहिए था वही वाला अमाउंट जो जितना उसने मांगा था, तो वो गुस्सा तो हो गया। तो सरप्राइज हुआ नहीं, एस्टोनिश्ड हुआ नहीं, फाइंड आउट करना करने की कोशिश की पैसे किसने भेजे नहीं, गुस्सा हुआ हाँ, गुस्सा हो गया <laughs> कि मेरे को पूरा पैसा चाहिए। तो देखो हम उन्हीं लोगों से गुस्सा होते हैं जिन पे हमें ट्रस्ट होता है, आपने ये लाइन सुनी होगी है ना, उन्हीं लोगों से गुस्सा होता है जिनको हम प्यार करते हैं, लाइक करते हैं। वो हक से गॉड से गुस्सा हो रहा है, भाई ऐसा है मेरे को पैसा चाहिए, आप मुझे पैसा ला के दो। तो ये जो ट्रस्ट था गॉड पर उसका, राइट वो समझ रहा है गॉड पर अपना, वो गॉड के ट्रस्ट की वजह से ही वो एंग्री हुआ, गुस्सा हुआ, बोला गॉड ने गलती करी, गॉड प्लीज पैसा भेजो, और तुमने नहीं करी है तो जिसने भी करी है उसके थ्रू मत भेजना, तुम पैसे भेज रहे हो ये लोग चुरा ले रहे हैं, इनके थ्रू मत भेजो, कुछ और तरीके से भेजो, बट भेजो। <laughs> एड़ा आदमी एकदम, ठीक है। So this is how you would find out कि उसने किस तरीके से, आ, आ, अगर क्वेश्चन आया कि क्या उसने फाइंड आउट करने की कोशिश की कि नहीं, ना बिल्कुल नहीं की, ठीक है। All right, so oh that's it, we had 9 questions बच्चों, तो we have done the, those 9 questions. I was thinking 10 were there but नहीं 9 है। So these were all the questions from your NCERT के बुक से, ठीक है। होपफुली uh, एक चीज़ तुम लोगों को बताती हूँ देखो, और ये चीज़ ना मैं आपको हर बार हर वीडियो में बताऊंगी, हर चैप्टर के एनसीईआरटी करते हुए बताऊंगी।
जितने भी क्वेश्चंस मैंने, और जो बच्चे लास्ट तक वीडियो देख रहा होगा ना, प्लीज़ बताना मुझे चैट सेक्शन में कि हाँ मैम हमें समझ आ गई आपकी बात, okay ma'am we got it, ये आप लिख के देंगे, we have understood it, we have got it, समझ गए, वी हैव अंडरस्टूड इट, ऐसे लिखना है, ठीक है। सो, जितने भी क्वेश्चंस मैंने कराए हैं बच्चों, नाइन क्वेश्चंस, और जितने आंसर्स मैंने आपको कराए हैं नाइन आंसर्स, बोर्ड एग्जाम में इस चैप्टर से रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चन आता है, दैट क्वेश्चन would definitely be related to these questions that I am asking. Language question की कुछ और होगी, पूछने का तरीका कुछ और होगा, बट अगर आप नोटिस करोगे तो इन नौ क्वेश्चंस के अंदर ही हमारा क्वेश्चन छुपा होगा जो बोर्ड में आने वाला है। हो सकता है वो, जैसे देखो मैंने आपको क्वेश्चन बनाने का तरीका भी समझा रखा है लाइव में, आपने देखा है ना क्वेश्चन में कैसे शुरू करते हैं, एक बड़ी सी लाइन लिख देंगे कुछ अजीब सी, बहुत एकदम स्लोगन टाइप का लिख देंगे, कोई डायलॉग टाइप का लिख देंगे, और फिर नीचे उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पूछ लेंगे चैप्टर का, ईजी। लेकिन वो लाइन को पढ़ के हम लोग बहुत डर जाते हैं, हमें लगता है पता नहीं क्या पूछा है, हमें तो ये पता ही नहीं था। वो चैप्टर की थीम से रिलेटेड एक क्वेश्चन होता है। लेकिन अगर आप नोटिस करोगे तो जो सीधे सीधे क्वेश्चन पूछे गए हैं ना यहाँ, सीधे से मतलब सीक्वेंस में पूरी स्टोरी खत्म, वही क्वेश्चंस के अंदर आ, मतलब जो आपसे पूछा जाएगा वो उसी क्वेश्चन से रिलेटेड होगा, इन्हीं में से कुछ आपसे पूछ लिया जाएगा और आप बहुत इजीली उसको कर भी पाएंगे बच्चों। बस आपको क्वेश्चन को डिकोड करना आना चाहिए, डरना नहीं है किसी भी क्वेश्चन को देख के, इन नौ में से ही आपका क्वेश्चन आने वाला है। That is why these are the highly expected questions for you, ठीक है, है एनसीईआरटी के, लेकिन आएगा इनमें से ही, मतलब कि क्वेश्चन का जो तरीका है पूछने का कुछ और होगा, आंसर यही है। तो आप चाहें तो इन आठ नाइन आंसर्स को लर्न भी कर सकते हैं। आई होप ये वीडियो आप लोगों के काम का था और आपने काफ़ी कुछ सीखा। लास्ट तक अगर देखा था तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना ज़रूर कि मैम हमने पूरा वीडियो आपका कंप्लीट कर लिया है और ये चैप्टर फिनिश। नेक्स्ट जो चैप्टर है वो आप लोग को नेल्सन मंडेला के ऊपर आने वाला है, उसके एनसीईआरटी के क्वेश्चंस एंड टेक्स्ट क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस करेंगे एंड आप लोग उसको तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। All right then, I will uh, end this video here only. We'll meet you in the next video and live sessions. Till then, bye everyone and take care.